Hello students, welcome, good morning. I hope you are all doing good. तो जैसा कि स्टूडेंट्स आपको पता है कि हम लोग अपनी daily current affairs की जो सीरीज़ चलाते हैं Abhi Ladder यूट्यूब चैनल पे, आज हम उसको यहाँ पर रख रहे हैं, ठीक है। आज की क्लास में स्टूडेंट्स हम लोग कवर करेंगे material for the date of twenty ninth and twenty eighth of July twenty twenty two. एक बार मैं जल्दी से स्टूडेंट देख लूँ कि क्ला, क्लास की ऑडियो वीडियो क्लियर है। तो बताया कि हम लोग अपनी, ठीक है, मेरी तरफ से तो क्लास की ऑडियो वीडियो बिल्कुल क्लियर है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स हम अपनी आज की क्लास को। तो सबसे पहले देखते हैं क्लास का स्ट्रक्चर। तो स्टूडेंट्स डेली बेसिस पे हम ये जो क्लास रखते हैं मॉर्निंग में, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। हम इस क्लास को शुरू करते हैं क्वेश्चंस के साथ, फिर हम शिफ्ट कर जाते हैं अपनी न्यूज़ के ऊपर, ठीक है। तो क्वेश्चंस और न्यूज़ हम यहाँ पर इस क्लास में कवर करते हैं। शुरू हम करते हैं फोर्टीन क्वेश्चंस के साथ, फिर हम चलते हैं अपनी पांच न्यूज़ के ऊपर। हर एक न्यूज़ के बाद भी एक एक एडिशनल क्वेश्चन मैं आपसे पूछता चलता हूँ। तो अगर सब कुछ देख लिया जाए, अगर सब कुछ को काउंट किया जाए तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टीन क्वेश्चन प्लस फाइव, मतलब जो नीचे भी मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे तो नाइनटीन क्वेश्चंस और फाइव न्यूज़। ये स्टूडेंट्स हम अपने लोग अपनी डेली क्लास में कवर करते हैं, ठीक है। जो चौदह क्वेश्चन के साथ हम क्लास शुरू करेंगे उसमें से पहले दो क्वेश्चन होंगे स्टैटिक अफेयर्स के, अगले आठ क्वेश्चन current affairs के, अगले दो क्वेश्चन सोशल स्टडीज़ के, आखिरी के दो क्वेश्चन फाइनेंस के। उसके बाद जो पांच न्यूज़ स्टूडेंट्स हमें आज कवर करनी है उसके टॉपिक क्या क्या है। न्यूज़ है, इंडिया ने रिसेंटली ऐड किए हैं फाइव मोर रामसर साइट्स। अब हमारे यहाँ पर जो total number of Ramsar sites है उसके बारे में जानेंगे। रामसर साइट्स होती क्या है, रामसर साइट्स को वेटलैंड साइट्स भी बुलाया, तब सब समझने की कोशिश करेंगे। सेकंड न्यूज़ है, रशिया ने डिसाइड किया कि वो एक बहुत बड़ा जो प्रोजेक्ट है जिसका नाम है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, तो रशिया छोड़ देगा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के प्रोजेक्ट को। और ये जो रशिया कर रहा है ना, कहीं ना कहीं जो इस टाइम पे मतलब अर्थ के ऊपर जो सिचुएशन चल रही है रशिया और वेस्ट के बीच में, उसको लेकर जो वॉर वगैरह चल रहा है उसको लेकर रशिया ने डिसाइड किया। मैं आपको पूरा समझाऊंगा आईएसएस होता क्या। थर्ड न्यूज़ है, इंडियन आर्मी को रिसेंटली रिसीव किया इंडियन आर्मी ने इंडिया में ही डेवलप्ड क्यू आर एफ वी। ये जो क्यू आर एफ वी होता है ना, मतलब इसकी फुल फॉर्म होती है क्विक रिएक्शन, ठीक है, मतलब इसकी फुल फॉर्म होती है क्विक रिएक्शन, पता नहीं कौन सा व्हीकल, मैं आपको अभी आगे बताता हूँ। तो ये होती है क्या, देखो मैं आपको बताता हूँ। आपने देखा होगा वॉर के टाइम पे या फिर अगर कहीं सिचुएशन ख़राब है, वहाँ पर आर्म फोर्सेज एक गाड़ी को यूज़ करती है जो पूरी बख्तरबंद होती है, उसको पूरा प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है, ताकि अगर कोई गोली चला दे, कोई उस गाड़ी पे कोई पत्थर फेंके, ऐसा कुछ भी हो तो गाड़ी के अंदर बैठे लोगों को कुछ भी डैमेज ना पहुंचे। ये असल में वो बख्तरबंद गाड़ियाँ जो कि न्यू बनाकर दी हैं टाटा एडवांस सिस्टम से। आपने देखा होगा जब कभी आप न्यूज़ वगैरह देखते हो तो जो हमारी फोर्सेस वो बख्तरबंद गाड़ियाँ यूज़ करती है वो बहुत पुरानी सी दिखती हैं, ऐसा लगता है कि वो आज से पंद्रह बीस तीस साल पुरानी गाड़ियाँ, ठीक है। तो उसको यहाँ पर हम अपग्रेड कर रहे हैं और टाटा एडवांस सिस्टम जो टाटा ग्रुप की एक सब्सिडी है वो सप्लाई कर रही है बख्तरबंद गाड़ियों को। मैं आपको इनकी पिक्चर्स वगैरह भी दिखाऊंगा। फोर्थ न्यूज़ है, राजनाथ सिंह जो हमारी कंट्री के डिफेंस मिनिस्टर है उन्होंने अनाउंस किया कि हमारी कंट्री में सेट की जाएंगी joint theatre commands of tri services. ये ना इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। तो जैसे अभी क्या होता है, आर्मी की कमांड अलग है, नेवी का अलग है, एयरफोर्स के अलग है। यहाँ पर ना आर्मी, एयरफोर्स, नेवी तीनों एक ही जगह पे एक ही कैंप में रहती है और एक ही उनका कमांड होता है। तो अगर कमांडर ऑर्डर देगा तो एयरफोर्स, आर्मी, नेवी एक ही ऑर्डर पे तीनों यहाँ पर मोबिलाइज करना शुरू कर देंगे, ठीक है। ये होती है जॉइंट थिएटर कमांड, समझेंगे इसको और अच्छे से। आज की लास्ट न्यूज़ है, यहाँ पर सरकार ने एक डाटा शेयर किया है पिछले तीन सालों में इंडिया ने टाइगर्स और एलिफेंट्स कितनी डेथ रिपोर्ट की है टाइगर और एलिफेंट्स की, क्या रीजंस है, कितने शिकार से मारे गए, बाकी सब रीजंस क्या रहे, उनको हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स हमारी आज की क्लास को। सबसे पहले बात करते हैं मेरे बारे में। मेरा नाम है अभिनव जोशी। चार साल से भी ज़्यादा टाइम से मैं स्टूडेंट्स को current affairs, static affairs, financial affairs की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। Telegram channel students abhipedia current affairs, अगर आप इस टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन करते हो तो यहाँ पर क्लासेस के लिंक, पीडीएफ सब कुछ आपको स्टूडेंट्स अवेलेबल हो जाएगा। मैं सब कुछ यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास को। We are all set, let's start. तो 14 क्वेश्चंस, 5 न्यूज़, और हर एक न्यूज़ के बाद भी एक एक क्वेश्चन पूछता चलूंगा, तो 14 प्लस 5 19 क्वेश्चंस और 5 न्यूज़। ये हमारी आज की क्लास का स्ट्रक्चर है। शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, United Nations High Commissioner for Refugees UNHRC, बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है यूएन के अंदर। आपको इसके हेडक्वार्टर्स दुनिया की किस कंट्री के कौन से शहर में देखने को मिलेंगे? तो दुनिया में जो रिफ्यूजीज़ वगैरह के लिए, देखो अब रिफ्यूजीज़ के लिए कोई नहीं सोचना चाहता। रिफ्यूजी एक ऐसा इंसान जिसको अपनी कंट्री छोड़कर किसी और कंट्री में जाना पड़ रहा है, हो सकता है उसकी कंट्री में वॉर हो गई है या कोई पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी, कुछ भी हो गया ऐसा, ठीक है। तो रिफ्यूजीज़ के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन है यूएनएचआरसी, इसके हेडक्वार्टर्स क्या स्पेन की स्पेन के शहर में, स्पेन की कैपिटल मैड्रिड में है, फ्रांस के लियोन में है, ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में है, स्विट्जरलैंड के शहर जिनेवा में। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, यूएनएचआरसी के आपको हेडक्वार्टर्स देखने को मिलेंगे इन स्विट्जरलैंड जिनेवा। तो जिनेवा शहर जो स्विट्जरलैंड में है, वैसे स्विट्जरलैंड की कैपिटल बर्न होती है, वहां पर है यूएनएचआरसी, ठीक है। ठीक है, तो हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड और फाउंड किया गया था 1950 में, 1950 में स्टूडेंट्स इसको बनाया गया था, ठीक है। चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स का। पूछा जा रहा है इंडिया में एक लेक है, इसका नाम है वेम्बनाड लेक। आपको ये वेम्बनाड लेक इंडिया की कौन सी स्टेट में देखने को मिल जाएगी? Where in India is the Vembanad lake located? क्या ये आपको लेक देखने को मिलेगी तेलंगाना में, गुजरात में, केरला में या तमिलनाडु? तो where in India is the Vembanad lake located? Telangana, Gujarat, Kerala या फिर तमिलनाडु? इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है वेम्बनाड लेक आपको देखने को मिलती है केरला स्टेट में, ठीक है। तो Vembanad is the longest lake in India as well as the largest lake in the state of Kerala. कितने एरिया में है? 2033 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में। और इसकी जो लेंथ, यहाँ पर लेंथ है वो है, मतलब कुछ कुछ टाइम पे, अब देखो पानी ज़्यादा है कम है, उससे लेक की जो लेंथ वगैरह है, लेंथ ब्रेथ कम हो सकती है। तो इसकी मैक्सिमम लेंथ जो है अप्रॉक्सीमेटली 96.5 किलोमीटर तक जाती है मानसून वगैरह में जब पानी बढ़ जाता होगा, ठीक है। और ये एक रामसर साइट भी है, तो आज हम रामसर साइट के ऊपर एक प्रॉपर न्यूज़ करने वाले हैं। मतलब रामसर साइट ना एक वेटलैंड को डिक्लेयर किया जाता है। अगर एक वेटलैंड को इन्वेंशन, कन्वेंशन ऑफ वेटलैंड के अंदर प्रोटेक्ट किया जाए तो उसको रामसर साइट बनाना शुरू कर देते हैं। मैं आपको समझाऊंगा अभी आगे हम बात करेंगे इस बारे में, ठीक है। चलो शुरू करते हैं अपने current affairs कैटेगरी के क्वेश्चन को। थर्ड से लेकर टेंथ तक सारे ही क्वेश्चन current affairs के रहने वाले हैं। वो कौन सा बैंक है जो कि दुनिया के top ten most valuable banks की लिस्ट में आ जाएगा? पर ये तब होगा जब ये वाला बैंक अपनी पेरेंट कंपनी के साथ मर्ज हो जाएगा, ठीक है। अगर आप एक चीज़ देखो तो यहाँ पर आपको एक चीज़ समझाई जा रही है कि इंडिया में ना एक बैंक, एक बैंक अपनी पेरेंट कंपनी, पेरेंट कंपनी जैसे मतलब Reliance Industries Limited parent company है, उसकी सब्सिडरी है जियो, ठीक है। तो ऐसे इंडिया में एक पेरेंट कंपनी रही होगी और उसने एक बैंक को बनाया होगा। अब ये बैंक और पेरेंट कंपनी आपस में मर्ज होने वाले हैं। जब ये मर्जर हो जाएगा तो ये जो नई एंटिटी बनेगी ये दुनिया के टॉप टेन बैंकों की लिस्ट में शामिल हो जाएंगे। क्या इंडसइंड बैंक की बात की जा रही है, एक्सिस बैंक की, येस बैंक की या एच डी एफ सी बैंक की? तो आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो कि इनमें से कौन सी वो ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर आपको मर्जर, मतलब रिसेंटली आपने सुना है, तो मर्जर असल में हो रहा है एच डी एफ सी में। तो हो क्या रहा है, देखो हो ये रहा है कि जो एच डी एफ सी ग्रुप है और एच डी एफ सी ग्रुप की सब्सिडरी H D F C bank, वो आपस में मर्ज हो रहे हैं। H D F C bank will be amongst world's top ten. तो एच डी एफ सी बैंक अब दुनिया के top ten most valuable bank की लिस्ट में आने वाला है। और ये किसके साथ जुड़ जाएगा? ये एच डी एफ सी ग्रुप के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। तो जब ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन आपस में मर्ज हो जाएंगी उसके बाद ये जो नई ऑर्गेनाइजेशन बनेगी ये दुनिया के टॉप टेन बैंक्स की लिस्ट में शामिल हो जाएगा। और H D F C bank आपको पता होना चाहिए, अभी के लिए H D F C bank India का प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक है। ओवरऑल इंडिया में सबसे बड़ा बैंक एस बी आई है, ओवरऑल एच डी एफ सी दूसरे नंबर पे आता है, ठीक है। ठीक है, आगे चलते हैं।
फोर्थ क्वेश्चन फिर से current affairs का पूछा जा रहा है, दिए गए ऑप्शन में से वो कौन सी कंपनी है जिसने डिलीवर किया है indigenously developed quick reaction fighting vehicle. हमने ये जो मैं आपको क्यू आर एफ वी बता रहा था ना स्ट्रक्चर में, उसी की बात हो रही है। तो रिसेंटली इंडियन आर्मी को क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल्स किस कंपनी ने डिलीवर किया? तो मैंने आपको स्ट्रक्चर में भी उस कंपनी का नाम बता दिया था। क्या ये alpha design technology private limited है, टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड है, रिलायंस एडवांस सिस्टम लिमिटेड है या महिंद्रा एडवांस सिस्टम लिमिटेड है? तो रिसेंटली इंडियन आर्मी को ये जो क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल्स हैं ये डिलीवर किए हैं असल में टाटा एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड। मैं आपको ना यहाँ पर एक पिक्चर दिखाता हूँ, वैसे तो आगे हमारे पास अच्छी पिक्चर्स भी है, तो आप देख सकते हो इस तरह से ये बहुत बड़ी सारी साइज़ में कार मतलब गाड़ी होती है, कार तो नहीं होती है, ठीक है। ऑलमोस्ट आप कह लो कि एक कार और ट्रक के बीच का इसका साइज़ होता है और इसमें जो सोल्जर्स वगैरह हैं वो काफ़ी प्रोटेक्टेड रहते हैं, चाहे कोई गन शॉट फायर हो, चाहे कोई स्मॉल इंटेंसिटी का ब्लास्ट वगैरह, मतलब अंदर जो सोल्जर्स हैं उनकी लाइफ पूरी प्रोटेक्टेड रहती है, ठीक है। तो कहीं एकदम से पता लगा कि सिचुएशन ख़राब हो रही है तो इन, और आपको नहीं पता कि रास्ते में कुछ भी हो सकता है, तो आप इन व्हीकल्स को यूज़ करोगे अपने सोल्जर्स को डिप्लॉय करने के लिए ताकि जो उनकी लाइफ है वो प्रोटेक्टेड रहे। तो ये होता है क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल और रिसेंटली ये डिलीवर किए हैं टाटा ग्रुप के अंदर जो आता है टाटा एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड है, ठीक है। तो हम इसके बारे में थोड़ा न्यूज़ में और बात करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है current affairs का, टी आर ए आई, इसकी ना फुल फॉर्म नहीं मैं आपको बताऊंगा क्योंकि क्वेश्चन ही उस पर है। तो टी आर ए आई असल में हमारी कंट्री में जो फाइव जी है उसके लिए बिल्कुल तैयारियां पूरी करवा चुका है। अब फाइव जी का स्पेक्ट्रम का ऑप्शन होगा और उसके बाद जो है कुछ ही महीनों में आप कहोगे कि इंडिया में फाइव जी लॉन्च हो जाएगा, आप लोग फाइव जी यूज़ कर पाओगे, ठीक है, सिम वगैरह सब कुछ आ जाएगा। आपसे पूछा रहे जो ट्राई जिसने ये सब कुछ मैनेज किया इसकी फुल फॉर्म क्या है? Telecom regulatory administrator of administration of India, telecom responsive and regulatory authority of India, telecom rapid regulatory authority of India, telecom regulatory authority of India. तो इसमें से क्या फुल फॉर्म है ट्राई की, जिसने ये पूरा फाइव जी का जो इंडिया का प्लान है उसको मैनेज किया। तो आपको पता होगा ये टेलीकॉम सेक्टर का रेगुलेटर होता है ट्राई, इसकी फुल फॉर्म होती है telecom regulatory authority of India. तो telecom regulatory authority of India TRAI की फुल फॉर्म। तो ये एक रेगुलेटरी बॉडी है इंडिया में, ये जो पूरा टेलीकॉम का सेक्टर है उसको ये संभालती है, ठीक है। और फाउंड किया गया था इसको नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, जब जब टेलीकॉम आना शुरू हुआ तभी इसकी जरूरत पड़ी, उससे पहले तो इतना ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती थी। हेडक्वार्टर से न्यू दिल्ली के अंदर, ठीक है। आगे चलते हैं, चलते हैं अपने सिक्स क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फिर से current affairs का, मास्टर कार्ड रिप्लेस करेगा पेटीएम को और अब टाइटल स्पॉन्सर बन जाएगा बीसीसीआई मैचेस का। तो आप ये जो पहले पेटीएम पेटीएम जगह देखते थे ना बीसीसीआई के जो भी इवेंट्स थे, अब आपको वहाँ मास्टर कार्ड देखना शुरू हो जाएगा। आपने सुना होगा मास्टर कार्ड जैसे वीज़ा है, रुपे ऐसे कार्ड कंपनी मास्टर कार्ड यूएस की।
आपसे पूछा रहा है कि बीसीसीआई के प्रेसिडेंट कौन है, ठीक है। तो एक आपको स्टेटमेंट दी, फिर उसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछा गया। बीसीसीआई आता है board board of control for cricket in India, तो इंडिया में क्रिकेट को रेगुलेट बीसीसीआई करता है। इसके प्रेसिडेंट कौन है? राजीव शुक्ला, सौरव गांगुली, राहुल द्रविड़ या फिर जय शाह। तो सारे लोग कहीं ना कहीं क्रिकेट से जुड़े हुए हैं, पर अभी के लिए बीसीसीआई के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? स्टूडेंट का नाम है सौरव गांगुली जी, ठीक है। तो पहले आप यहाँ देख लो, BCCI board of control for cricket in India, तो इंडिया में क्रिकेट का रेगुलेटर है, हेडक्वार्टर है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में इसके, और प्रेसिडेंट है सौरव गांगुली। फाउंड किया गया था 1928। अब ये न्यूज़ आर्टिकल भी देख लो, मास्टर कार्ड ने रिप्लेस कर दिया पेटीएम को और अब मास्टर कार्ड बन जाएगा टाइटल स्पॉन्सर। जितने भी बीसीसीआई मैचेस होते हैं तो आपको जो होर्डिंग्स दिखती हैं और जो प्लेयर्स की यूनिफॉर्म वगैरह दिखती है, वहाँ पर आपको जहाँ पर पहले पेटीएम का साइन होता था उसकी जगह पर आपको यहाँ पर मास्टर कार्ड दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अपने सेवन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs का। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पांच नई रामसर साइट्स को डेजिग्नेट किया है, ठीक है। तो मतलब पहले भी रामसर साइट्स हमारे यहाँ पर बहुत थी, पांच और ऐड हो गई। अब इंडिया में टोटल रामसर साइट्स कितनी हो चुकी है? देखो मान लो मान लो ये एक वेटलैंड है, ठीक है। अभी तक ये नॉर्मल वेटलैंड था, पर अब इसको एक रामसर साइट बना दिया गया। रामसर साइट मतलब दुनिया में एक रामसर कन्वेंशन है जिसमें हम वेटलैंड्स को वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करते हैं। तो दुनिया में एक रामसर कन्वेंशन है जिसमें हम वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो जब ये वाला वेटलैंड इस कन्वेंशन के अंदर एक तरह से रिकॉग्नाइज हो जाएगा, फिर हम इस वेटलैंड को एक रामसर साइट बुलाना शुरू कर देंगे। नाम जो है ना रामसर, ये असल में एक जगह है ईरान में जहाँ पर इस कन्वेंशन को साइन किया गया था 1971 में, तो इस वजह से इसको रामसर कन्वेंशन या रामसर साइट बुलाया जाता है। तो इंडिया में अब टोटल रामसर साइट्स हो चुकी हैं 54, मतलब अगर ये जो पाँच है इनको भी ऐड कर लें तो पहले 49 थी, अब यहाँ पर पाँच और ऐड हो गई तो 54 रामसर साइट्स इंडिया में बन चुकी हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डेजिग्नेट किया है पांच नई रामसर साइट्स को, अब टोटल नंबर जो है वो पहुंच चुका है 254, ठीक है। आगे चलते चलते अपने एट्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs का, पूछा जा रहा है वो कौन सा एयरपोर्ट है इंडिया में जिसको ग्लोबल एयर ट्रैफिक रैंकिंग 2021 में उसने टॉप किया। मतलब इस एयरपोर्ट पे जो पैसेंजर्स और जो लैंडिंग्स और टेक ऑफ्स हैं वो इंडिया में सबसे ज़्यादा हो रही है। दुनिया में भी इसकी रैंकिंग देखेंगे पर इंडिया में सबसे ज़्यादा हो रही है। क्या इंडिया में सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट है छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट या फिर Indira Gandhi international airport, Chennai international airport या Kempegowda international airport? Which Indian airport has top the global air traffic ranking 2021? इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है वो है आईजीआई। बिल्कुल, मतलब इंडिया में दो ही सबसे बिजी एयरपोर्ट है, दिल्ली और मुंबई, मतलब इंदिरा गांधी इंटरनेशनल और छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट। पर उसमें से ज़्यादा जो आप कह लो कि ट्रैफिक होता है, ज़्यादा जो लैंडिंग्स, टेक ऑफ्स और जो पैसेंजर्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे आईजीआई पे, ठीक है। आईजीआई पे थोड़ा प्रेशर ज़्यादा होता है, तो आप देख सकते हो दुनिया में जो पैसेंजर्स के हिसाब से जो प्रेशर है एयरपोर्ट्स पे, तो शुरू में तो यहाँ पर जो मतलब यूएस और चाइना की अच्छी मतलब उन्हीं की यहाँ पर जितनी आपको डोमिनेंस देखने को मिलेगी, पर अगर आप देखो यहाँ पर थर्टीन पे आपको मिलेगा न्यू दिल्ली में जो आईजीआई इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ठीक है। पिछले साल ये सिक्सटीन रैंक पे था और सोचो मतलब एक ही साल में यहाँ पर तीन की जंप हो गया, तो मतलब जिस तरह से प्रेशर बढ़ता आ रहा है आईजीआई पे, आपने सोच सुना होगा कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे इतना प्रेशर है कि उसका प्रेशर कम करने के लिए एक और एयरपोर्ट बनाया जा रहा है, जिसको अभी जेवर एयरपोर्ट, घेवर एयरपोर्ट बोलते हैं, जो यूपी में बन रहा है, ठीक है। तो इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा है आईजीआई पे और उस प्रेशर को कम करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं, चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs का। वो कौन सी आईटी जायंट है, आईटी कंपनी है जिसने रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो एक फाइव ईयर कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले हैं डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का। यहाँ पर डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो जो नोकिया, जो फिनलैंड की कंपनी, आप सबने नोकिया का फ़ोन यूज़ किया, अब तो चलो, अब तो कंपनी इतनी मतलब मैं बोलूँगा इतनी रेलेवेंट नहीं रही, क्योंकि इन्होंने अपने आप को जब दुनिया में एक मोबाइल इंडस्ट्री में चेंज आया, एक रेवोल्यूशन आया, इन्होंने अपने आप को उससे जोड़ना ठीक नहीं समझा। इनको लगा कि नहीं जो ये कर रहे हैं वही ठीक है, पर वो इनकी गलती थी, ये लोग बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ में पीछे रह गए और फिर लोगों ने इनका फ़ोन यूज़ करना बंद कर दिया। तो नोकिया के साथ एक पाँच साल का डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का कॉन्ट्रैक्ट इंडिया की कंपनी साइन कर रही है, इंडिया की आईटी कंपनी। क्या ये विप्रो है, एचसीएल है, टीसीएस है या इन्फोसिस है? ठीक है, तो काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रैक्ट होगा, इसमें कोशिश की जाएगी कि नोकिया को एक और बार रिवाइवल देने की कोशिश की जाएगी। असल में यहाँ पर विप्रो ने इस कॉन्ट्रैक्ट को साइन किया है। तो विप्रो जो कि आपको पता है इंडियन कंपनी है, इसके हेडक्वार्टर्स आपको बेंगलुरु मिलेंगे। इन्होंने अनाउंस किया है कि एक पाँच साल लंबा कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं for the digital transformation with Nokia of Finland, ठीक है। तो विप्रो प्रोवाइड करेगा बिजनेस सर्विसेज नोकिया की, बहुत सा जो नोकिया, बस ऐसा मत समझना कि नोकिया सिर्फ फ़ोन वगैरह बनाता है, उसके अलावा बहुत सारी सर्विसेज नोकिया और भी देता है, जैसे ये जो फाइव जी इक्विपमेंट के जो टावर्स वगैरह लगने उसमें भी नोकिया बहुत काम कर रहा है। पर नोकिया के साथ विप्रो मिलकर कुछ नई अपडेट्स लाने की कोशिश करेगा, नोकिया को एक नया रिवाइवल देने की यहाँ पर कोशिश की जाएगी विप्रो के द्वारा, ठीक है। चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फिर से current affairs का, तो बस वन टू ये दो क्वेश्चन होते हैं स्टैटिक के, थ्री टू टेन ये क्वेश्चन होते हैं करंट के, इलेवन ट्वेल्व ये क्वेश्चन होते हैं सोशल स्टडीज़ के, और थर्टीन फोर्टीन ये क्वेश्चन होते हैं फाइनेंस और banking. Hello Suchi, welcome, good morning. ठीक है, टेंथ क्वेश्चन है, आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने रिसेंटली कंफर्म किया है कि इंडिया होस्ट करेगा ICC women's one day international world cup किस साल में? तो रिसेंटली बताया गया कि India women ODI world cup host करेगा। क्या ये 2023 में इंडिया के द्वारा होस्ट किया जाएगा, 2024 में, 2025 में या 2026 में?
बिल्कुल, तो सूची इस चैनल पे Abhi Ladder पे अब मैं डेली जो है अपनी क्लास लेता हूँ। मंडे टू सैटरडे आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। टाइमिंग होती है एट थर्टी की, तो आप इस क्लास को डेली अब यहाँ ज्वाइन कर सकते हो। क्वेश्चंस और न्यूज़ वगैरह मैं सब कुछ यहाँ कवर करवाता हूँ, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है 2025, 2025। तो आईसीसी ने अनाउंस किया है कि इंडिया होस्ट करेगा ICC women world cup ODI world cup 2025 में। तो India will host the 2025 ICC women ODI world cup, ठीक है। काफ़ी बड़ा इवेंट होगा इंडिया के लिए और काफ़ी बड़ी चीज़ है कि इंडिया इतना बड़ा इवेंट वुमेन्स क्रिकेट में यहाँ पर होस्ट करेगा। चलते हैं अपने इलेवेंथ क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का, पूछा जा रहा है जनगणमन, इसको, इस सॉन्ग को एक्सेप्ट किया गया था as the national anthem of India. Constituent assembly जिसका काम था इंडिया में पूरा कॉन्स्टिट्यूशन रेडी करने का, उन्होंने असल में जनगण मन को इंडिया का नेशनल एंथम एक्सेप्ट कर लिया था। किस साल में? क्या ये एक्सेप्ट किया गया था 1950 में, 1949 में, 1948 में या 1947 में? Jana Gana Mana was accepted as the national anthem of India by the Constituent Assembly of India in which of the following years? किस साल असल में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा ये कर दिया गया था? 50, 49, 48 या 47? इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है कि जनगण मन को इंडिया का नेशनल एंथम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा 1950 में एक्सेप्ट किया गया था। अब इसका ये मतलब नहीं कि ये जो सॉन्ग था ये 1950 में बना, ये तो पुराना था, ठीक है। इंडिया का नेशनल एंथम इसको 1950 में एक्सेप्ट किया गया। तो ये जो सॉन्ग है जनगण मन, इसको वैसे ओरिजिनली बंगाली में कंपोज किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा, और जो इसका हिंदी वर्जन था उसको 1950 24 ऑफ जनवरी को अडॉप्ट कर लिया गया था as the national anthem of India. इसको सबसे पहले ये जो इस सॉन्ग को सबसे पहले 1911 में, ठीक है, गाया गया था। मतलब गाना ये पुरा, सॉन्ग ये पुराना था, पर इंडिया का नेशनल एंथम इसको 1950 में जाके अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। चलते हैं हम अपने ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फिर से सोशल स्टडीज़ का। आपने सुना होगा जैसे बोलते हैं कि इंडिया में एक ऑर्गेनाइजेशन है रॉ, हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसी, और पाकिस्तान में है आईएसआई। तो रॉ वर्सेस आईएसआई आप बहुत सुनते होंगे, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है ये जो आईएसआई होती है, जो पाकिस्तान की एक सीक्रेट एजेंसी, ठीक है, वो बोलते हैं, इसकी फुल फॉर्म क्या है? रॉ तो होता है research and analysis wing. ISI की फुल फॉर्म क्या है? Inter services intelligence, inter solution intelligence, inter surgical improvement, international survey. देखो कुछ तो आपको पता है वो हो ही नहीं सकती, ये नहीं हो सकती इसकी फुल फॉर्म, ये तो पूरा ही नहीं बैठ रहा, ये भी नहीं हो सकता। अब ये दो ऑप्शन है आपके सामने, ए और बी। इसमें से आईएसआई की फुल फॉर्म होती है इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, ठीक है। तो इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ये असल में इंटेलिजेंस एजेंसी है पाकिस्तान की, और इसका काम है इंफॉर्मेशन गैदर करना, प्रोसेस करना, उसको एनालाइज करना। और उसके अलावा आपको पता है कि ये जो इस तरह से एजेंसीज होती हैं उनको और बहुत सारे काम करने होते हैं, ठीक है। तो पाकिस्तान की आईएसआई है और इसको फाउंड किया गया था 1948 में, हेडक्वार्टर्स है इस्लामाबाद पाकिस्तान के अंदर।
थर्टीन क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन स्टूडेंट्स, थर्टीन क्वेश्चन। आज हम ये जो यूपीआई यूज़ करते हैं ना, गूगल पे, फ़ोन पे, ये सब यूपीआई के बेसिस पे चलते हैं। इन्होंने खुद कुछ बड़ी इन्वेंशन नहीं करी है, इंडियन मतलब इंडियन प्लेटफॉर्म है यूपीआई, उसको यूज़ करते हैं गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजन पे। तो इसमें ना क्यूआर कोड बहुत यूज़ करते हैं हम लोग, स्कैन करते हैं, पेमेंट कर देते हैं। तो आपसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछा रहा है, फाइनेंस और banking का क्वेश्चन है कि जो क्यूआर कोड है इसको इन्वेंट किया गया था दुनिया की किस कंट्री में? क्या जापान में इन्वेंट किया गया था क्यूआर कोड को, चाइना में, यूएसए में, इंडिया में? तो QR code was invented in which country, Japan, China, USA या फिर इंडिया? इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है। तो ये जो क्यूआर कोड का कंसेप्ट है ये जापान में, ठीक है, सबसे पहली बात जापान में इसको इन्वेंट किया गया था। अब आपको लगेगा कि कितने ही साल, पाँच छः साल पहली बात होगी, नहीं नहीं, जापान में ये इन्वेंट हो गया था इन द ईयर 1994। सोचो 1994 में चीज़ जापान में इन्वेंट हो गई थी और हमने तो मतलब इसको बहुत ही लेट यूज़ करना शुरू किया। मेरे को लगता है इंडिया में क्यूआर कोड जो है शायद नौ दस साल पहले ही बहुत मतलब यूज़ में आना शुरू हुआ और पेमेंट में जब से आना शुरू हुआ तब तो इसकी फिर बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो कि बहुत फेमस हो गया, ठीक है, जब से पेमेंट वगैरह हमने यूज़ करना शुरू किया। और वो तो अभी तीन चार चार पाँच साल पहले शुरू हुआ, उससे पहले तो नहीं होता था, ठीक है। चलो ठीक है, चलते हैं फोर्टीन क्वेश्चन की सीरीज़ के आखिरी क्वेश्चन पे। क्वेश्चन फाइनेंस और banking है। इसके बाद हम चलेंगे अपनी न्यूज़ पे। वो कौन सा साल है जिस साल में यूपीआई को लॉन्च किया गया था एनपीसीआई के द्वारा? तो national payment corporation of India, ये एक इंडियन ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, सरकारी बॉडी है। इसने यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, यूपीआई असल में वो प्लेटफॉर्म है जिस प्लेटफॉर्म के बेसिस पे गूगल पे, फ़ोन पे सब काम करते हैं। तो एनपीसीआई ने यूपीआई लॉन्च किया था किस साल में? 2015, 16, 17 या फिर 18? इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है वो असल में 2016। 2016 में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस लॉन्च हो गया था। तो इसके थ्रू आप रियल टाइम, मतलब साथ रियल टाइम होता है, साथ के साथ आप पेमेंट वगैरह कर सकते हो, किसी से रिसीव कर सकते हो, भेज सकते हो। और इसको बनाया किसने? NPCI, national payment corporation of India. 2016 को उन्होंने इसको इंट्रोड्यूस करवा दिया था, ठीक है। तो 14 क्वेश्चन की जो स्टूडेंट्स हमारी सीरीज थी वो यहाँ पर खत्म। अब हम चलते हैं अपनी पांच न्यूज़ पे। यहाँ पर भी हम लोग हर एक न्यूज़ के बारे में क्वेश्चन करते चलेंगे। ये न्यूज़ है इंडिया के रामसर साइट्स के बारे में, रशिया जो आईएसएस को छोड़ना चाहता है, इंडियन आर्मी ने जो ये रिसेंटली जो नए ये जो क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल्स है उनको रिसीव किया है टाटा एडवांस सिस्टम से, इसके बारे में बात करेंगे। डिफेंस मिनिस्टर ने क्या बोला, जॉइंट थिएटर कमांड्स के बारे में ये समझेंगे। और इंडिया में पिछले तीन सालों में जो टाइगर्स डेथ रिपोर्ट की गई उसके बारे में यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं, न्यूज़ पे चलते हैं। हाँ, एक और चीज़ स्टूडेंट्स, अगर आपको रेगुलरली क्लासेस ज्वाइन करनी है, क्लासेस के लिंक्स, क्लासेस की पीडीएफ्स अगर आपको चाहिए तो सब कुछ आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल abhipedia current affairs पे। यहाँ पर आप जाके क्लासेस के लिंक वगैरह सब कुछ ले सकते हो, ठीक है। फर्स्ट न्यूज़, तो इंडिया ने अपनी रामसर साइट्स की लिस्ट में पांच और रामसर साइट्स को ऐड कर लिया। रामसर साइट्स असल में होते हैं वेटलैंड्स हैं। किसी वेटलैंड, जैसे इंडिया में तो कई सौ वेटलैंड होंगे, पर उनमें से 54 वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा, स्पेसिफिकली उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा और हम धीरे धीरे अपने वेटलैंड्स को बढ़ाते रहेंगे, ठीक है। तो जब किसी वेटलैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए सब कुछ प्रोसेस शुरू कर देते हैं तो उसको एक कन्वेंशन के अंदर रिकॉग्नाइज करना होता है। वो उस कन्वेंशन का नाम होता है, या तो उसको बोलते हैं कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स या फिर उसको बोलते हैं रामसर कन्वेंशन। तो रामसर कन्वेंशन के अंदर जब कोई वेटलैंड एक बार आ जाए तो उसको फिर क्या बोलना शुरू करते हैं, उसको बोलना शुरू करते हैं रामसर साइट, ठीक है। तो अब इंडिया में टोटल 54 रामसर साइट्स डिक्लेयर हो चुकी हैं। और समझ लेते हैं, पहले तो देखते हैं रिसेंटली जो पांच ऐड हुई हैं, ठीक है, ये कहाँ हैं, क्या इनके नाम है। तो इनके नाम है Karikili bird sanctuary Tamil Nadu, Pallikaranai marsh reserve forest Tamil Nadu, Pichavaram mangrove forest Tamil Nadu, Sakhya Sagar forest Madhya Pradesh और पला वेटलैंड इन मिजोरम, ठीक है। तो इनके बारे में मैंने थोड़ा थोड़ा लिखा हुआ है कितने एरिया में फैली हुई हैं, ठीक है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, कौन से यहाँ पर फॉरेस्ट मिलते हैं और किस नेशनल पार्क में, थोड़ा थोड़ा मैं लिखा हुआ है। अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हो तो मैं मतलब इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट लेकर आप पढ़ सकते हो थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो रामसर साइट क्या होती है? ये एक वेटलैंड होता है जिसकी अब एक इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, अब दुनिया के लिए वो इंपॉर्टेंट हो चुका है, इसलिए अब उसको हमने डिक्लेयर कर दिया है एज वेटलैंड ऑफ इंपॉर्टेंस या फिर रामसर साइट, ठीक है। तो रामसर साइट किसी भी वेटलैंड को तब बताया जाएगा जब वो रामसर कन्वेंशन के अंदर एक बार डिक्लेयर हो जाएगी। और रामसर कन्वेंशन क्या है, ये एक इंटर गवर्नमेंटल एनवायरमेंटल ट्रीटी है, इसको यूनेस्को ने एस्टैब्लिश करवाया था, United Nation Educational Scientific and Culture Organization, उन्होंने इसको एस्टैब्लिश करवाया था 1971 के अंदर। असल में ये साइन की गई थी ईरान के शहर रामसर में, इसलिए इसको रामसर कन्वेंशन बुलाया जाता है, ठीक है। तो इंडिया में अब टोटल 54 रामसर साइट्स हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा, मतलब कंट्रीज़ के हिसाब से देखो तो 54 काफ़ी ज़्यादा है। और सुंदरबन जो कि आपको वेस्ट बंगाल में मिलेगा वो लार्जेस्ट रामसर साइट है इंडिया में। सुंदरबन जो वैसे आपको पता होना चाहिए एक डेल्टा है, इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर पे सुंदरबन डेल्टा 11,000 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है जो सुंदरबन का रामसर साइट है, ठीक है। तो जो इंडिया और बांग्लादेश आपस में शेयर करते हैं। अगर आप इस मैप को बहुत अच्छे से देखो तो इसमें ना 54 नहीं, इसमें 49 रामसर साइट्स दिखाई हुई हैं, जो पांच अभी रिसेंट वाली ऐड है वो नहीं दिखाई हुई। तो जैसे यहाँ पर सुंदरबन है, ठीक है, और जो भी आपकी स्टेट की रामसर साइट्स है आपको पता होना चाहिए। तो 49 इंडिया के रामसर साइट्स आपको दिखाई गई हैं। रामसर कन्वेंशन भी आपको बता दिया, साइन 1971 में हुई थी, लोकेशन है इनकी रामसर ईरान में जहाँ साइन हुई थी, ठीक है। और इंडिया ने इसको साइन किया था और हाँ इसको साइन करवाया था यूनेस्को ने। तो यूनेस्को इस कन्वेंशन को लेकर आया है, जिसके थ्रू यूनेस्को मेक श्योर कर रहा है कि दुनिया में जो वेटलैंड्स वगैरह उनको प्रोटेक्ट करके रखा जा सके, ठीक है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स हर एक न्यूज़ के बाद ना एक एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछता हूँ। तो जैसे जब धीरे धीरे हम लोग लाइव में और लोगों को जोड़ेंगे तो मैं मतलब ये चाहूँगा कि आप लोग भी साथ के साथ इसको अटेम्प्ट करो। यहाँ पर क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूँ, वो कौन सा, कौन सी एनिमल स्पीशी है जिसके लिए सुंदरबन फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है, मतलब ठीक है बहुत सारे जानवर मिलते होंगे पर एक पर्टिकुलर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, वो कौन सा जानवर है? तो इसका सही आंसर है रॉयल बंगाल टाइगर, ठीक है। तो रॉयल बंगाल टाइगर जिसका साइज़ में मतलब नॉर्मल टाइगर स्पीशीज से काफ़ी ज़्यादा होता है, वो आपको देखने को मिलेगा सुंदरबन का जो पूरा फॉरेस्ट है, ठीक है, जो इंडिया बांग्लादेश के बीच में शेयर किया जाता है। सेकेंड न्यूज़, ये है एक बहुत बड़ी लेबोरेटरी और ये ना प्लैनेट अर्थ से कुछ साढ़े तीन सौ से चार सौ किलोमीटर की ऊंचाई पर रहती है। इसका नाम है I S S, international space station. तो ना इसको दुनिया की काफ़ी सारी कंट्रीज ने मिलकर बनाया, पर सबसे ज़्यादा मेन कॉन्ट्रीब्यूशन है यूएस और रशिया का। इन दोनों कंट्रीज ने सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया, बाकी यूरोपियन यूनियन, जापान, कनाडा ये सब भी हैं, पर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इन दोनों का था। पर अब रशिया बोल रहा है कि वो इस प्रोजेक्ट को छोड़ देंगे 2024 के बाद, वो आईएसएस के साथ जो भी उनका रिलेशन है उसको ख़त्म कर रहे हैं। और ये कहीं ना कहीं जो अभी अर्थ पे जो चल रहा है उसकी वजह से रशिया ने अनाउंस किया है। तो व्लादिमीर पुतिन को ये बताया गया, जो जैसे हमारे यहाँ पर इसरो है ना, रशिया में होता है रॉस कॉस्मोस, रॉस कॉस्मोस उनकी स्टेट स्पेस एजेंसी के नाम है, ठीक है। तो रॉस कॉस्मोस के जो नए चीफ हैं उन्होंने ये डिस्कस किया व्लादिमीर पुतिन जो प्रेसिडेंट के साथ कि हम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन प्रोग्राम को 2024 के बाद छोड़ देंगे, ठीक है। तो जो इस टाइम पे चल रहा है रशिया और वेस्ट के बीच में सैंक्शंस वॉर इतना कुछ चल रहा है, उस मतलब माना ये जा रहा है कि उसी को देखते हुए डिसीजन यहाँ लिया गया। आईएसएस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है ये ऑर्बिट में मतलब अर्थ के आसपास ऑर्बिट कर रहा है 1998 से, ठीक है। और इसको मेजरली रशिया और यूनाइटेड स्टेट्स ने मिलकर बनाया। नाइनटीन नाइन्टी एट से ऑर्बिट कर रहा है, ये 2030 तक ऑर्बिट करेगा। उसके बाद क्या होगा, इसको रिटायर कर देंगे और ये प्लैनेट अर्थ पे ओशन में गिरवा दिया जाएगा, ठीक है। तो सोचो इतना महंगा प्रोजेक्ट, इसको बनाने में कुछ रिपोर्ट्स कहती हैं 300 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का खर्चा हुआ इस लेबोरेटरी को बनाने में। आप इस, इसको ऐसे समझ लो कि दुनिया में कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट जो एक पीस में, वन पीस में, ठीक है, मल्टीपल पीसेस में नहीं होना चाहिए, वन पीस में, वो सबसे महंगा ये है आईएसएस। तो ये 2030 में रिटायर हो जाएगा, पर रशिया उससे पहले इस प्रोजेक्ट को पूरा छोड़ देगा। रशिया ना, या फिर ये जो कहें रशिया की जो स्पेस प्रोग्राम है, इनके पास कुछ बहुत इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स हैं। जैसे दुनिया में पहली सैटेलाइट 1957 में, तब रशिया नहीं होता था, तब सोवियत यूनियन होता था, सोवियत यूनियन से ही लॉन्च की थी, इसका नाम था स्पुटनिक, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। उसके बाद 1961 में दुनिया का पहला इंसान ह्यूमन जो स्पेस में गया था, उनका नाम था यूरी गगारिन, ठीक है, वो भी सोवियत्स ने लॉन्च किया था। तो ये बहुत बड़े रिकॉर्ड्स हैं जो रशिया के नाम है, ठीक है। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन मतलब मेजरली बनाया था इसको यूएस और आप कह सकते हो यूएस और रशिया ने मिलकर बनाया था, पर और भी कंट्रीज़ की इन्वॉल्वमेंट है, जैसे जाक्सा स्पेस एजेंसी जापान की, ईएसए यूरोपियन स्पेस एजेंसी, C S A Canadian space agency, तो आज ये पांच स्पेस एजेंसीज मिलकर इसको पूरा मैनेज करते हैं, ठीक है। और साढ़े तीन सौ चार सौ किलोमीटर की हाइट पे रहता है प्लैनेट अर्थ से, थोड़ा बहुत इसको ऊपर नीचे करते रहते हैं। जैसे मान लो इसकी ऑर्बिट में कुछ डेब्री आ गया, मलबा आ गया, किसी और स्पेस क्राफ्ट का मलबा मलबा आ गया, तो इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं। लॉन्च हुआ था, मतलब ऐसा है कि इसको ना बहुत धीरे धीरे बनाया गया, पार्ट्स पार्ट्स भेज भेज के इसको धीरे धीरे बनाया गया। ऐसे नहीं कि एक ही बार में हमने पूरा भेज दिया, वो पॉसिबल नहीं, इतना बड़ा जो सैटेलाइट आप उसको लॉन्च नहीं कर सकते, ठीक है। रॉसकॉस्मोस क्या है, रशिया की स्पेस एजेंसी का नाम, फाउंड किया गया था नाइनटीन एटी टू। और मतलब आप सोचोगे तो बहुत ही यंग है। देखो ऐसा था कि इससे पहले सोवियत यूनियन होता था, नाइनटीन नाइन्टी वन दिसंबर के महीने में सोवियत यूनियन ख़त्म हो गया और उसकी जगह रशिया आ गया, ठीक है। तो मतलब इन्होंने सिर्फ क्या किया, वही जो स्पेस एजेंसी थी उसका नाम बदल दिया, उसको रॉसकॉस्मोस कर दिया। पहले इसका नाम कुछ और होता था सोवियत यूनियन में, ठीक है। तो ये मतलब इतनी नई नहीं है, है ये बहुत पुरानी, ठीक है। यहाँ पर भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। क्वेश्चन है कि जैसे इंडिया की स्पेस एजेंसी का नाम इसरो है और यूएसए की स्पेस एजेंसी का नाम नासा है और रशिया की स्पेस एजेंसी का नाम है रॉसकॉस्मोस। आप ये बता दो कि जो चाइना है, चाइना की स्पेस एजेंसी का असल में नाम क्या है, ठीक है, चाइनीज़ स्पेस एजेंसी का नाम क्या है। तो इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है, जो चाइनीज़ स्पेस एजेंसी है उनका असल में नाम है C N S A, Chinese National Space Agency. उनको सी सी एस ए रखना था चाइनीज स्पेस एजेंसी, पर वो कनाडा के पास है तो उन्होंने सी एन एस ए कर दिया इसको, ठीक है। चलते हैं अपनी थर्ड न्यूज़ पे। तो रिसेंटली इंडियन आर्मी ने रिसीव करी है लोकली डेवलप, मतलब इंडिया में बनाई गई है Q R F V, quick reaction fighting vehicles. तो ये है क्यू आर एफ वी, आप देखोगे बड़ा अलग सा बनाया हुआ है इसको। ये ना असल में बुलेट प्रूफ, कुछ हद तक ब्लास्ट प्रूफ और कुछ भी मतलब इस पर अटैक करने की कोशिश की जाए तो अंदर जो सोल्जर्स बैठे उनको कोई हार्म नहीं होगा। इसको डेवलप किया है टाटा एडवांस सिस्टम्स, जो टाटा ग्रुप के अंदर एक सब्सिडी उनके द्वारा। और ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हम इंडिया में ऐसे आप इसको तो कहोगे कि बहुत अच्छा इक्विपमेंट है, अच्छा एक तरह से हमारा वेपन बनेगा अच्छा, तो इसको हम इंडिया में बना रहे हैं तो ये make in India, defence make in India, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, समझते हैं। टाटा एडवांस सिस्टम ने सक्सेसफुली डिलीवर कर दिया आर्मी को लोकली डिलीवर, हमारी कंट्री में बनाई गई क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल्स। तो ये जो आर्मड व्हीकल्स हैं, इससे क्या होगा कि जो देखो अभी तो इसको आर्मी यूज़ कर रही है, आगे जाके इसको C R P F, C I S F, B S F सब यूज़ करेंगे। तो जो सोल्जर इसके अंदर बैठा है ना वो प्रोटेक्टेड फील करेगा, उसको मतलब ये पता होगा कि मुझ पर कोई अटैक नहीं हो सकता और जो भी जिस काम के लिए वो जा रहा है उस काम को वो और बेटर तरीके से कर पाएगा। इस पैराग्राफ में क्या बताया गया, मतलब यहाँ परसेंटेज वगैरह लिखी हुई है, बस ये बताया गया है कि कैसे हम लोग धीरे धीरे अपने डिफेंस बजट में जो खर्चा करना है, ठीक है, हम जो डिफेंस वगैरह का इक्विपमेंट खरीदते हैं तो पहले ना बड़ा सारा पैसा इंडिया के बाहर चला जाता था, पर अब हम कोशिश करें बहुत सारा पैसा जो हमने डिफेंस पे खर्च करना है वो इंडियन कंपनीज को दे दिया जाए और इंडियन कंपनी से इक्विपमेंट लिया जाए, उस पैसे से इंडियन कंपनीज अपने आप को और स्ट्रॉन्ग कर पाएंगी। तो ये भी यहाँ पर सोच है। तो ये जो क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल्स है ना, अभी तो चलो इनका काफ़ी बड़ा नंबर बन गया आर्मी के पास। एक टाटा ने वीडियो भी रिलीज़ करी कि एक लाइन से चले हुए ये क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल्स, पर असल में इनको ये जो पूरा प्रोग्राम था और जब पहली बार इनको इंडक्ट किया गया था आर्मी में, तब हमारी कंट्री के चीफ, जो पिछले चीफ थे जनरल एम एम नरवणे, उनके टेन्योर के अंदर ही इनको इंडक्ट कर लिया गया था। मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हो ये है एम एम नरवणे, ठीक है। और ये जो टाटा एडवांस सिस्टम्स जो कंपनी उसके जो बाकी ऑफिशियल्स हैं, और ये आप देख सकते हो पीछे खड़े हैं क्यू आर एफ वीज, बहुत टाइप के क्यू आर एफ वीज बनाता है टाटा, और धीरे धीरे इनको इंडियन आर्मी में इंडक्ट करना शुरू कर दिया गया है। टाटा एडवांस सिस्टम्स मैंने आपको बता दिया ये टाटा ग्रुप की ही एक सब्सिडी है, तो टाटा ग्रुप के अंदर एक अलग से कंपनी है Tata advance system limited, headquarter Hyderabad में, फाउंड किया गया था इसको 2007 के अंदर, ठीक है। यहाँ पर आपसे एक और क्वेश्चन पूछना है, चलो क्वेश्चन है कि जैसे हमारे पुराने आर्मी चीफ थे जनरल एम एम नरवणे, अभी कौन है? तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है अभी हमारे आर्मी के जो चीफ है उनका नाम है जनरल मनोज पांडे, ठीक है। आगे चलते हैं, फोर्थ न्यूज़, न्यूज़ है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अनाउंस किया है कि इंडिया में जॉइंट थिएटर कमांड्स बनाई जाएंगी ट्राई सर्विसेज के। देखो अभी ना इंडिया में आर्मी की सात कमांड्स, एयरफोर्स की सात कमांड्स, नेवी की तीन कमांड्स और एक कमांड होती है इंटीग्रेटेड या फिर ट्राई ट्राई सर्विसेज, और एक कमांड है जो हमारी न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को संभालती है। तो इसे आर्मी के सात कमांड्स हैं, सिर्फ आर्मी आर्मी वाले लोग वहाँ पर हैं, ठीक है। एयरफोर्स की कमांड में सिर्फ एयरफोर्स है, नेवी की कमांड में सिर्फ नेवी है। पर ये जो एक इंटीग्रेटेड कमांड है जिसको ट्राई सर्विसेज कमांड बुलाते हैं, ये आपको पोर्ट ब्लेयर में मिलेगी अंडमान में। इस कमांड में ना ट्राई सर्विसेज तीनों फोर्सेज एक साथ है, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी। तो जैसे इस कमांड के जो कमांडर चीफ हैं, मतलब इस कमांड के जो चीफ होंगे, कमांडिंग ऑफिसर होंगे, जैसे ही वो एक ऑर्डर देंगे तो आर्मी के लोग, नेवी के लोग और एयरफोर्स के लोग तीनों एक्टिव हो जाएंगे। तो इस चीज़ को हम और करना चाहते हैं, इसी को बोलेंगे जॉइंट थिएटर कमांड। जैसे मान लो एक थिएटर कमांड है कच्छ, गुजरात कच्छ में, उस थिएटर कमांड में कुछ फाइटर एयरक्राफ्ट भी हैं एयरफोर्स की तरफ से, नेवी की तरफ से एक या दो शिप है और आर्मी के कुछ लोग हैं, और वहाँ पर एक ऑफिसर है, कमांडिंग ऑफिसर, वो किसी भी फोर्स का हो सकता है तीनों। तो जैसे ही लगेगा कि कच्छ के पास कुछ कुछ मतलब प्रॉब्लम है, तो ये जो कमांडिंग ऑफिसर होंगे ये अपनी तीनों फोर्सेस को डिप्लॉय कर देंगे। अभी क्या, अगर अभी कच्छ के पास कुछ होता है तो आर्मी को कहीं और से आना है, एयरफोर्स कहीं और से आ रही है, नेवी कहीं और से आ रही है, तो वो बीच का जो आप कह सकते हो जो कोऑपरेशन है उसमें बहुत दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो ये सॉल्व करने की हम कोशिश कर रहे हैं। राजनाथ सिंह ने अनाउंस किया कि यहाँ पर जॉइंट थिएटर कमांड्स जो ट्राई सर्विसेज तीनों फोर्स की होंगी उनको सेटअप किया जाएगा। बहुत सारी कमिटीज़, बहुत सारे एक्सपर्ट्स इसको पहले भी रिकमेंड कर चुके हैं कि ऐसा होना चाहिए, खासकर कारगिल वॉर के बाद। तो कारगिल की वॉर में 1999 में जो कारगिल वॉर हुई थी, ये देखा गया कि आर्मी और एयरफोर्स में जो कोऑर्डिनेशन थी अच्छी नहीं थी। तो तब से इस चीज़ को सोचा गया कि ऐसी जॉइंट या फिर जो ट्राई सर्विसेज कमांड होनी चाहिए। तो इसको ना थिएटराइजेशन भी बोलते हैं। ये देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, थिएटराइजेशन का मतलब लैंड फोर्सेस मतलब आर्मी, नेवल यूनिट्स मतलब नेवी और एविएशन एसेट्स मतलब एयरफोर्स, इन तीनों के जो भी एसेट्स और लोग हैं वो एक जगह अवेलेबल और एक कमांडर के अंदर अवेलेबल, ताकि वो एक कमांडर अपने हिसाब से काम दे सके और तीनों फोर्सेस अपने काम पे लग जाए, ठीक है। अब इंडिया में कितनी कमांड है? उन्नीस मैंने आपको बता दिया, सात आर्मी प्लस सात एयरफोर्स प्लस तीन नेवी, ये हो गई सत्रह। फिर एक होती है अंडमान निकोबार कमांड ये ट्राई सर्विसेज है, एक और मतलब अठारह, तो और एक होती है स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड जो हमारे न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को देखती है प्लस वन उन्नीस, तो ये होती है total nineteen commands of Indian forces, ठीक है। अंडमान निकोबार कमांड बता दिया आपको, हेडक्वार्टर पोर्ट ब्लेयर में तीनों फोर्सेज एक साथ काम करती हैं। स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड आपको बता दिया दो हज़ार तीन में बनी थी, जो हमारे न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह को संभालती है, ठीक है। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, क्वेश्चन है कि क्वेश्चन ये है कि इंडिया ने आज तक ना न्यूक्लियर टेस्ट, न्यूक्लियर वेपन के टेस्ट दो बार किए, वो दोनों साल कौन से थे, अगर आप में से कोई बता सकते। इसका सही आंसर है नाइनटीन सेवेंटी फोर और नाइनटीन नाइन्टी एट, ये दो साल थे जब हमने न्यूक्लियर वेपन्स के टेस्ट किए। इनको कई बार सी ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा हो जाता है और ये ऑपरेशन शक्ति भी बुला लिया जाता है, ठीक है, ठीक है, या इसको पोखरन वन पोखरन टू भी बुलाते हैं। पोखरन असल में वो जगह है जहाँ ये न्यूक्लियर टेस्ट किए गए थे। आज की स्टूडेंट्स लास्ट न्यूज़, पिछले तीन सालों में इंडिया में 329 टाइगर्स की डेथ हुई। आप सोचोगे हम जानवरों की डेथ के बारे में क्यों पढ़े, देखो बाकी सब स्पीशीज़ अलग हैं, टाइगर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीशीज है क्योंकि हम प्रोजेक्ट टाइगर चला रहे हैं, बहुत इन्वेस्टमेंट करते हैं कि टाइगर का नंबर बढ़े। तो तीन सालों में जो तीन सौ उनतीस टाइगर्स की डेथ हुई उनके रीज़न क्या था? अगर तो नेचुरल कॉजेज वगैरह फिर तो ठीक है, पर अगर शिकार वगैरह हो तो वो बहुत गलत है। तो थ्री ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी नाइन टाइगर्स, ठीक है, यहाँ पर पोचर्स मतलब शिकारियों के द्वारा मार दिए गए। ये नंबर बिल्कुल जीरो पे आ जाना चाहिए अब, ठीक है। तो थ्री ट्वेंटी नाइन टाइगर जो है पेरिश मतलब उनकी डेथ हो गई पिछले तीन सालों में, शिकार की वजह से, नेचुरल डिजास्टर्स की वजह से, और भी फैक्टर्स अभी काफ़ी सारों पे तो इन्वेस्टिगेशन ही चल रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तीन सौ सात एलिफेंट्स की भी यहाँ पर डेथ हुई है, जिसमें से एलिफेंट्स मतलब एलिफेंट्स की डेथ के पीछे कई बार होता है कि रेलवे ट्रैक के सामने आ जाना, बिजली का जो जो तारें होती है बिजली की तारें, ताकि जानवर इंसान के एरिया में ना चला जाए तो इलेक्ट्रिक्यूशन लग जाता है, मतलब करंट जो लगता है उससे कई बार डेथ होती है, पॉइजनिंग हो जाती है, पता नहीं अब ये कौन पॉइजन कैसे देता है इनको, पर कई बार पॉइजनिंग की वजह से भी जो जानवर उसकी डेथ हो जाती है। तो अगर टाइगर की बात करें, इन थ्री ट्वेंटी नाइन में से सिक्सटी एट की डेथ हुई नेचुरल कॉजेज की वजह से, एज वगैरह की वजह से। पाँच यहाँ पर अननेचुरल कॉजेज थे, ठीक है, उनको अभी तक आइडेंटिफाई नहीं की, किया जा सका। उनतीस को यहाँ पर जो शिकारी थे उन्होंने मार दिया। तीस को सीजर, ये भी एक नेचुरल चीज़ होती है, उसमें वो मर गए। वन नाइन्टी सेवन जो है उनके बारे में अभी भी इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है कि क्या रीज़न रहा होगा उनके मरने का। हाँ, एक अच्छी चीज़ है कि ये जो शिकार वगैरह हो रहा है वो हर साल और कम होता जा रहा है। जैसे दो हज़ार इक्कीस में सिर्फ चार टाइगर्स का शिकार हुआ, ठीक है। सोचो ये शिकारी इतने सारे हैं फिर भी वो बहुत ही कम टाइगर्स को मार सके, मतलब ये आप कह लो कि एक, एक विन है इंडियन जो हम पूरा ये फॉरेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो फॉरेस्ट गार्ड्स वगैरह वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश करें स्पीशी को, ठीक है। टाइगर्स ने जो अटैक किया ह्यूमन पे, तो एक सौ पच्चीस लोग, सोचो एक सौ पच्चीस लोग मारे गए पिछले तीन सालों में टाइगर अटैक्स में, जिसमें से महाराष्ट्र में इकसठ, यूपी में पच्चीस लोग इन टाइगर अटैक्स में मारे गए, ठीक है। एलिफेंट्स की बात करें तो दो सौ बाईस एलिफेंट्स पिछले तीन सालों में बिजली के झटके लगने से मर गए। उड़ीसा, असम में कितना नंबर था, जहाँ पर ज़्यादा पॉपुलेशन के बारे में बताया जा रहा है। ट्रेन एक्सीडेंट्स एक बहुत बड़ा रीज़न जिसकी वजह से एलिफेंट्स उनकी यहाँ पर डेथ हो जाती है, और उसके अलावा पॉइजनिंग वगैरह भी एक रीज़न जिसकी वजह से जो हाथी उसकी यहाँ पर हमारी कंट्री में डेथ हो जाती है।
इस मैप में आपको ये दिखाया जा रहा है इंडिया में कौन सी स्टेट में कितने टाइगर्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसे जम्मू एंड कश्मीर, यूटी, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, यहाँ टाइगर्स नहीं होते। गुजरात टाइगर्स नहीं है, बाकी थोड़ी बहुत ही नॉर्थ ईस्ट में टाइगर्स नहीं है। बाकी ऑलमोस्ट इंडियन हर स्टेट में आपको टाइगर की पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। सबसे ज़्यादा है मध्य प्रदेश में, 526 आपको टाइगर्स मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे। उसके बाद अगर हम देखें कर्नाटका में भी अच्छा खासा नंबर है 524, उत्तराखंड में भी अच्छा खासा नंबर है 442। इस तरह से आपको इंडिया की सारी स्टेट्स में कितने टाइगर पॉपुलेशन देखने को मिलेगी उसका नंबर लिखा हुआ है। 2018 की नंबर यहाँ लिखा हुआ है और 2006 का नंबर यहाँ लिखा हुआ है। तो कितना इंक्रीज है टाइगर पॉपुलेशन में वो आप देख सकते हो। 2018 के बाद का डाटा भी नहीं है क्योंकि बहुत बड़ा टाइगर सर्वे करना होता है तब जाके एग्जैक्ट नंबर पता लगता है। तो हम लोग धीरे धीरे टाइगर सर्वे के साथ बताते रहते हैं कि अभी टाइगर की पॉपुलेशन कितनी है। इंडिया में इस टाइम पे जो टाइगर की पॉपुलेशन है वो अप्रॉक्सीमेटली आप कह सकते हो 2018 के सर्वे के हिसाब से 3000 के आसपास है, 2967, ठीक है। आज का आखिरी क्वेश्चन है कि अगर इंडिया में दुनिया की टाइगर की 3000 की पॉपुलेशन इंडिया में रहती है तो दुनिया में टाइगर की पॉपुलेशन असल में है कितनी? इसका सही आंसर है अप्रॉक्सीमेटली 4000। तो मतलब थर्ड फोर्थ टाइगर की पॉपुलेशन अप्रॉक्सीमेटली 75% पॉपुलेशन हमारी कंट्री में, बाकी थोड़ी बहुत आपको रशिया, चाइना, भूटान, नेपाल, इन सब कंट्रीज में थोड़ी बहुत मिलेगी, मेजरली हमारे पास ही, ठीक है। इसके स्टूडेंट्स आज की क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने न्यूज, जितने टॉपिक मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिए हैं। टेलीग्राम चैनल का स्टूडेंट्स नाम है abhipedia current affairs, आप इसको जाके ज्वाइन कर सकते हो। क्लासेस के लिंक, पीडीएफ सब कुछ आपको यहाँ से अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। एंड करते हैं स्टूडेंट्स इसका आज की हमारी क्लास को। Thank you for joining, have a very successful day. अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, इसको शेयर कर सकते हो। हम मिलेंगे कल सुबह की क्लास के अंदर, तब तक के लिए thank you and have a very successful day. Thank you students.